हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, जो सबसे ज़्यादा क्वेरी आ रही थी, एक तो tata group के शेयर में क्यों गिरावट हुई है और दूसरा ireda, ireda में तो लोग ज़बरदस्त ही तौर पे फंसे हुए हैं। तो आज की वीडियो में दोनों को कवर करेंगे। सबसे पहले tata group के बारे में बात कर लेते हैं। tata group में अगर हम टीसीएस से शुरू करें तो टीसीएस में ब्लॉक डील हुई थी, आप सबको पता है, उसकी वजह से शेयर गिरा था। लेकिन tata group के अगर दूसरे शेयर की तरफ हम नज़र डालते हैं, चाहे वो टाटा investment हो, चाहे टाटा केमिकल हो, चाहे टाटा मोटर हो या टाटा पावर हो, तो, अ, इंडियन होटल हो, तो ये सब शेयर टाटा सन्स से रिलेटेड थे जिसके IPO की बात आ रही थी और, अ, IPO आने से उसके वैल्यू अनलॉक की कहानी हो रही थी। लेकिन जब जैसे ही खबर आई कि टाटा सन्स IPO नहीं लाना चाहता है, उससे बचना चाहता है, क्योंकि टाटा सन्स चाहता ही नहीं है कि उन्हें हर एक चीज़ एक्सचेंज को अपडेट करनी पड़े, तो इन सब कई कारणों के मद्देनज़र जहां पर टाटा की कोशिश है कि टाटा सन्स का IPO ही ना आ पाए, तो चूंकि ये उसके कारण, अ, शेयर में तेजी हुई थी, तो जब ये हुई कि भैया ये कोशिश कर रहे हैं कि ना आ पाए, तो यानी जो न्यूज बेस्ड तेजी हुई कि अच्छा आने वाला है तो वेरी गुड, ऊपर जाने लगा। लेकिन फिर न्यूज़ आई कि अच्छा ये लाना ही नहीं चाहते हैं और नहीं लाने के लिए सारी कोशिश में लग गए हैं, तो वहाँ पर फिर वो शेयर गिरने लग गए। तो ये एक, अ, अ, सिंपल स्टोरी है जहाँ पे आप, अ, जो tata group के शेयर में देखे हैं गिरावट का, तो मेरी नज़र में ये एक, अ, इंपॉर्टेंट कारण है जहाँ पर आप, अ, देखे हो। अगर आपके नज़र में कोई और कारण लगता हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे भी पता चल सके कि मैंने कौन सा कारण कवर नहीं किया है। और आज यूट्यूब पर जब हम लाइव आए थे तो हमने आपके साथ शेयर भी किया था कि क्या इस गिरावट में पोर्टफोलियो बेच देना चाहिए था, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, बिग आई ओपनर वीडियो है क्योंकि सब लोग परेशान हैं। और <clears throat> अब हम ireda की बात कर लेते हैं। तो ireda की बात करने से पहले मैं बता दूं कि 27 मार्च से शुरू हो रहा है हमारा stock market मास्टर क्लास, जहां पे बेसिक से एडवांस तक आप सीखेंगे इंट्राडे स्विंग पोजिशनल, जिससे आप कैश फ्यूचर ऑप्शन में कहीं भी ट्रेड कर सकते हैं। होली महा धमाका ऑफर है 22 मार्च तक, जिसमें फर्स्ट 50 स्टूडेंट को बहुत ही बेहतरीन ऑफर मिलने वाला है। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे आप कॉल कर लीजिए, हमारी टीम से बात कीजिए, बिल्कुल बच्चों की तरह सिखाएंगे, हैंड होल्डिंग सपोर्ट मिलेगा, टीचर मिलेगा, मेंटर मिलेगा, रिवीजन सेशन मिलेगा, होमवर्क मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा, स्क्रीनर मिलेगा। तो जिस तरीके से मैं प्रिडिक्ट करता हूँ, मैं को, अ, कोशिश करता हूँ कि आपको, अ, चीज़ें दे सकूँ, बिल्कुल उसी तरीके से आप सीख कर बिंदास कमा सकेंगे। तो मौका ना जाए, nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कर लीजिए। अब हम बात करते हैं ireda की, जिसका चार्ट भी आज मैंने, अ, Twitter पे डाला था कि वो एक अपने मेजर सपोर्ट 120 के पास खड़ा है, जो उसका मेक और ब्रेक है। बट उसमें एक न्यूज़ आई है। न्यूज़ ये है कि एनएसई ने जो ireda है उसको जितने भी अहम इंडेक्स है उसमें शामिल किए जाने के फैसले को वापस ले लिया। तो आप कहोगे उन्होंने ऐसा क्यों किया है? तो उनका कहना है कि सेबी पोर्टफोलियो कंसंट्रेशन से जुड़े जो नियम है उसको ये सही तरीके से फॉलो नहीं किए, इसीलिए ये फैसला लिया है। जो सेबी पोर्टफोलियो कंसंट्रेशन रूल है उससे जुड़े इम्पैक्ट कॉस्ट का इन लोगों ने उल्लंघन किया है, इसीलिए इंडेक्स में शामिल करने का के फैसले को वापस लिया गया है। तो आपको पता है कि समय-समय पर रिव्यू के आधार पर एक्सचेंज के इंडेक्स मेंटेनेंस सब कमेटी ने 28 फरवरी 2024 में ये फैसला लिया था। लेकिन अब निफ-, ना ये निफ्टी 500 में जाएंगे, ना निफ्टी मिड कैप 150 में जाएंगे, ना निफ्टी मिड कैप 100 में जाएंगे, ना निफ्टी 200 में जाएंगे, ना निफ्टी लार्ज मिड 250 में, मतलब इनकी एंट्री कहीं नहीं होने वाली है। तो ये वो चीज़ है जिसके आधार पर आप देख रहे हो कि मार्केट में एक अच्छा वाला निगेटिव सेंटिमेंट्स क्रिएट हुआ है। लेकिन वहाँ पर ओवरऑल जो, अ, कहानी निकल के आएगी वो एज पर टेक्निकल 120 के मेक और ब्रेक पर निकल कर आएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि बस Telegram और, अ, WhatsApp से जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, हर अपडेट मिलती रहेगी। और कैसा लग रहा है ये 3 से 4 मिनट में जो वीडियो खत्म हो रही है वो कैसा लग रहा है कमेंट में बताइएगा। Thank you so much.